आज की रेसिपी है बच्चों की फैवरेट जैसा कि फेस्टिवल सर पर है राखी आने वाली है तो आप भी बच्चों के लिए घर पर बनाईए प्राउनी बच्चों को बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी बिल्कुल माउथ मेल्टिंग बनी है और बहुत ज़्यादा सॉ बेकिंग पाउडर डाला है इसमें बेकिंग सोडा नहीं डलता है तो आप जब भी बनाए नाप तोल के इसाब से ही बनाईए आपकी ब्राउनी बहुत ज़्यादा परफेक्ट बनेगी और के को प्राउनी जब भी बनाते हैं मेजर्मन के साथ बनाएंगे तो हमारी बिल्क प्राउनी बनाने के लिए हमें वैट और ड्राइ इंग्रीडिएंट को अलगळग mix करना होता है तो मैंने चुटकी बेनमक डाला हए है इसमें और अब इससे अच्छे से हम छहान लेंगे तो सबी ताय इंग्रीडिय дост को चहानने के बाद deeply and ताकि सबी चीजे एक से अच्छे से मिक्स हो जाए अब इसके साथ ही मैंने मेल्टेट चॉकलेट के लिए है यह डा कमपाउंड है जिसे मैंने डबल बॉहलर के मेज़ट से इसे मेल्ट कर लिया है और साथ ही इसमें डाला है वन फूट कप घी आप चाहें तो बड़र यूज कर सकते हैं पर मैंने आज इसे घी के साथ ही बनाया है अब इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके साथ ही मैंने तीन जममच धही डाला है ज़ए खटा नहीं होना चाहिए और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसमें जाएगा हमारा एसेंस तो मैंने यहां पर चॉकलेट एसेंस यूज किया है अगर आप लोगों के पास हो तो अच्छा है नहीं है तो आप फनीला एसेंस डाल सकते हैं है में और इसे भी मिक्स कर लेंगे है और इसे के अंदर हम डालेंगे तो पावडर शुगर हमेशा में चॉक्लेट के साथ ही मिक्स करनी है और यह मैने 1 hoje कपली है क्योंकि चॉक्लेट अलेडी मीठी होती है तो इसे बिलकुल पर्फेक्ट मीठी बनी है यह अब एक बड़े बॉल के अंदर सबसे पहले हम चॉक्लेट वाला मिक्सर डालेंगे एक पर आप ज़रूरी इस रेसिपी को ट्राई कीजेगा बच्चों को तो अच्छी लगेगी और मुझे यकीन है कि आप सबको भी बहुत अच्छी लगेगी यह अग्लेस ब्राउनी है तो सबको अच्छी लगेगी अब जो हमें ड्राई जो मिक्सर है वह हमें बैचेज में डालना है तो मैंने याद दो बार में डाला है इसे एक साथ पूरा नहीं डालना है और साथ ही मैंने 100 ml दूद लिया है उसे भी हम डालते रहेंगे साथ-साथ अब यह मिक्सर हमारा रैडी हो गया है अब मैंने याद डाक कंपाउंड को यह चाकू से काटकर थोड़ा सा डाला है आप चाहें तो यहाँ चॉकलेट चिप्स भी डाल सकते हैं इसे प्राउनी का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा और चॉकलेटी होता है तो ज़रूर से इसे एड़ कीजिएगा मैंने इसे एक से डेड़ समझ जितना ही एड़ किया है अगर आप और ज़्यादा चॉकलेटी पसंद करते हैं तो थोड़ा सा और इसे डाल सकते हैं जिकिन अगर बहुत ज़्यादा डालेंगे तो नीचे चॉकलेट चिपक सकती है तो हमें ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा नीच डालना सिर्फ एक से दू चमझ जितना ही हमें डालना है अब लास्ट में आदा चमझ के जितना विनेगर एड़ किया है इसे ब्राउनी की ब्राउनी का बाटर हमेशा केक के बाटर की बजाय खिक ही रहता है तो दीखिए इतना थिक ही आपको बर रखना है अब Gelee STR लगए पहने बटर पेपर लगाया है और उससे उपर फिर से मैंने बटर से इसे ग्रीश किया है और जो ये बटर बतर बनाया था इसे मैंने प तो हमेशा इसे पहले से 10 मिनट के लिए मैं तेज आज पर प्रीहिट करना होता है तो मैंने पहले से प्रीहिट कर लिया था और ओवन में बनाए तो भी हमें प्रीहिट करके ही बनाना है और इसे 40-45 मिनट लग जाते हैं ब्राउनी को कड़ाई में बनाते हुए तो मुझे 45 मि है बिकोल परिक हो गई है हमारी किलीरे अधिक हसे बैख हो गई है है हम चीleye इस टीन है में पैसे माुटनी पर रेक हो यंट मरें किलीर थक्ष हमall matter इसे थंडा करने के बाद हम पीचिस के रहें तो इसे बाहर निकाल लेंगे और अपनी मन चाहिए साइज के पीसेज को कट कर लेंगे अगर आपको मेरी रेसेपी अच्छे लगी हो तो इसे लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी दूसरी रेसेपी इसको देखने के लिए मेरे चैनल जस्ट सब्सक्राइब को विजिट कीजिए आप भी बनाईए थैंक्स फोर वाचिंग माई चैनल